कि नमस्कार मैं हूँ शिवतियागी जनतंत्य टीवी के खास कारेकरम इंडिया के आवाज का कारवा आज फ़रीद अबाद में पहुचा है और जानेंगे फ़रीद अबाद की जनता का क्या है मून आपको बता दें कि वर्तमान में जो सांसद हैं वो किशनपाल गूजर बीज कि जनता की जानते हैं मून कि जनता क्या चाहती है और इसका जनता इस बार अपना सांसत किसको बनाना चाहती है जनतंती टीवी का चुनावी चौपाल इस समय फरीद आबाद के जैसाना गाउम है और यहाँ पे लोग की समस्या गो जानेंगे कि पिछले पांथ साल में कितना विकास का रहा है अब यहाँ पे अभी कुछ देर बाद जो है बी जेपी की प्रत्याशी है उनके एक साभा रहे हैं और मंजाबले का फुल्क बन्मानाईन का काम है रोडों की मरमत कुब करवाई है कोई दिक्कत नहीं लोगों को जो भी उनके के लेखा नगे कांशा ते इति नहूंक कोशिच कि Decky यह समस्षया लगे रकर्ण कोशिच है जो भी समस्या लगें कर आप सांसात के पास एक कितना काम हृए पजसा पांश काम बचगए काम के बारे में ये काहँ है कि कितना बचा है उसकी कोई लिमिट नहीं होती लेकिन सबसे पहले जो हमारे सांसद जी ने जो मंत्री महुद्या ने काम किये वो बहुत सराइनी हैं सबसे पहले तो एक बहुत बड़ी समस्या थी क्योंकि यहां की रिष्टेदारी नौईडा से जुगती हैं जो की जमना क्र बना दिया है और उसका जो एना बहुत जल्दी से वो चालू हो जाएगा दूसरे जब पहली योजना में सड़क नहीं थी यहां पर बलके गड़ों में सड़क थी आज सड़क के ऊपर कोई गड़ा मिल जाए तो मिल जाए लेकिन सड़क बिलकुल ठीक है गाम के काम के और सबसे बड़ी बात क्या हुई है कि कोई भी समस्चा को लेकर के उनके पास में गए उन्होंने उसको सुल जाने की पूरा परियतन किया अगर कोई छोटी मोटी बात होती है उनको समझाने का प्रियतन किया और बहुती बहतर मेल मिल आप से वो रहे हैं इस समय तक आपको कि अगर बात करें तो क्या स्थितिती है इस समय मजबूत है डाउने लाली तनागर की डाउन की करिशन बाल की बथ तरह ईंग सवी का गैना है कि जो कशन पाल वो काफी मजबूत है और जो इस सबे के आगामी जो लोकसोबा चुनाव है यहां पर उसमें पार इमतों से किशनपाल को यहां पर से जिताएंगे इसे में मौजूद हैं फरीदाबाद मेर फरीदाबाद की महंदी वाली गली में मौजूद हैं आपको बता दें कि फरीदाबाद मेहंदी के नाम से मचूर है और मेहंदी का वेपार यहां पिछले 500 साल से चल रहा है लेकिन जैसे ऐसे फरीदाबाद का विकास हुआ मेहंदी का वेपार यहां से दीरे दीरे खतम होने लगा पहले कि अगर बात करी जाए तो यहां पे करीब 60 से 70 फैक्टरिया थी और देसी तरीके से यहां पे जो मेहंदी बनाई जाती थी यहां पे अभी भी चला रहे हैं मेहंदी का वेपार यहां मुगल काल से है कम से कम डो सो डाइसो साल हो गए यहां फरीदाबाद के अलो वर्ड में फरीदाबाद की मेहंदी फेमस थी और उस ताइम बहुत छोटे लिवेल पर काम हुआ करता था कोई इतनी मशिनरी यूग नहीं था छोट छोटी चक्कियां थी और तेहाँ से कूटी थी इसके बाद में फिर आगरा नहर बनी है तो उसके पड़ भी पंचक की लगके मेहंदी का काम हुआ 70-72 के बाद में ये मेकेनिजम जादा बड़ा है मेहंदी का तो उसमें हमारी शेल भी बड़ी है काम भी बड़ा है 1965-65 में फड़ीदबाद का शहरी करण हुआ काफी खेट तो उसमें एकवार हो गए थे पर 70-72 के करीब तो टोटली मेहंदी यहां से उखड़ गई है लोग कंक्रीट का जंगल हो गया है और जितना जहां मेहंदी का वैपार था सोजत में पाली जिले के अंदर सोजत है उसके अंदर सारे लोग वहीं इंडस्ट्री लगा रही है वहीं डाइवर्ट हो गया है सारा मेहंदी का वैपार जो नेच्रल मेहंदी है उसका वैपार वहां सिफ्ट हो गया है ऐसा है जहां गौर्वर्मेंट की बात है गौर्मेंट ने मेहंदी उद्द्यों के बारे में क्यों यहां है ही नहीं ना तो इस बीज़् पी शटकार ने सोचा है, राज़िस्थान में था. राज़िस्थान में कियागco ओ गया है फडिदाबाद मेंडेश अब जिया जोगवा हे तो राज़िश्थान में लागो हुए फडिदाबाद में लागू है, आलोप्र इंडिया है। उसकी समानता आने से हम लोगों का ब्यापाट यहां ठीक हो गया है अब चलेंगे फईदाबाद के सेक्टर 21 फटेपुल चिंदिला गाउं में वहां पे जानेंगे किस तरीके का मिजाज है और किस तरीके का आगामी जो लोक सौबर चुनाव है उसमें लोगों की क्या राय है कौन सी पार्टिया यहां पे कितने चुनाव पचार में लगी हैं देखे चुनाव पचार देरे देरे अपनी गती पर आ रहा है और इस चुनाव में जो सबसे बड़ी बात है कि लोगों में मोधी जी के प्रती और देश के पिट्ती जो भावना जाकरत हुई है वो पहले चुनाव में देख रहा हूं आज बच्चे से लेकि बड़े तक हर आदमी दिल से चाहता मोधी जी देश के परधान मंत्री बने और आप खुच जाके देखो गाहां हो जुगी हो कलोनी हो शेहर हो हर जिगे आज देश के लोगों के सामने अपने परधान मंत्री पद्केव मिद्वार का नाम सार्व जी किया है कि हमारी सरकार में नरंद्र बोधी देश के परधान मंत्री होंगे देखे मैं यह कहता हूँ कि इन पांच सालों में फईदाबाद में आगरा कैनाल गुर्गावा कैनाल पर दरजनों पुल हों ग्रेटर नोड़ा से जोनने के लिए मजावली का पुल हो और नेशनल हाईवे का सिक्स लाइन जो बनाया गया वो हो फईदाबाद के रोड हो फईदाबाद के पार्क हो इंडोर स्टेडियम हो मैट्रो हो और पासपोर्ट ऑफिस हो और कलोनियों में सीवर और पीने के पानी की वश्ता करने की बात हो गावों की गंद निकालने की बात हो फिरनी हो सडके हो रास्ते हो और 24 घंटे बिजली द और मैं समझता हूं जितना पांच साल में हुआ है पिछले मैं समझता हूं तीस सालों में भी फ़ाइदाबाद में पुर्णी हुआ जंतन्ति टीवी का खास प्रोग्राम इंडिया के आवाज इस समय फ़ाइदाबाद के शर्मा चौक पर पहुचावा है और यहां से लोगों से जानेंगे किस तरीकी की यहां पर विकास का रहे हुआ हैं लोगों से पूचेंगे कि आगामी जो उनकी जो उमीदें हैं वो किस तरीके का किर विकास को यहां पर चाहते हैं यहां पर जिस तरीके के रूपने चल दीए बीजेपonden कांग्रेश केवां थैस value क्या आ हीहां परुआ को परईसान है खुसकारे नहीं है विकास का रहे हैं आपको बता दें कि सीता राम बर्गर जो यह है वो दुकान काफी मशूर है और यह जो शर्मा चौक है अधिकतर जो शाम के समय होता है और ऐसे में लोगों कि यहां बीड लगती है काफी बीड लोगों यहां खाने के लिए आते हैं किस तरिके का विकास का करने के लिए आपके बीच में कभी आए आप लोगों से बातचीत करने के लिए नहीं चुनाव जीतने के बाद कभी नहीं को कि यह देख किस तरिके का विकास का दें आपके हुआ है तक सर्मा चोंक है अधुद को सब्देके पड़ाय नहीं हुए तक एससे जी बस चल रही सरकार किसी तरीजी से कि यह बते हैं आप पढ़ते हैं नौकरी करते हैं अच्छा तो यह आपके स्कूल पर पहले जा अच्छी हुआ है बहतर हुए जिकोई इसकूल में कोई तरक्के निए टीचर की भी कमी अभाव है इसकूल में अर्ब ना कोई जन्नेटर पाने का यह वरस्ता भी नहीं है इसका तुड़ी सालों में आपके बीच मायएं हो कितने आपके समस्याओं के दूर कराएं या इंड यह एक बार बी नहीं है इसरीय में सांसद एक बार भी नहीं आया यहां पर जीतने के बाद अ और उसके बार क्या एं तर रहा जिस पार्टी कि है उजमले बाज है जूड़ लगोड़ेदे हैं जुड़े आपको नहीं को पास कुछा आई नहीं को पास कुछ आए लिए उनका कहना है कि पांस साल में मैंने मैं ने मेट्रो बनवाई विकास कारे भाए शुर गार शेयर में विकास कर आफ आप का या महारने बैड्टो तो पहले से चलती आ रही है तो तो बंबे जान कहां से बिदेश से आई हैं कहां से यह मेंट हुआ उसका मतलब है उसका बनाना विकास को देखना यह करना कि संभाल जीन का तो यह है ठीक है पर यह का चोखी दार की निया बोर्ट देंगे आपको बात बताना हूं क्योंकि मोदी क सेंटर में लाना है इसलिए पास साल में इसमें एक पानी का टैंक बना था उसका उद्धाटन करने पर कृष्ण पान गुजरा था जब उद्धाटन करया तब तो उसमा पानी बरहा था उसके बाद उसमा आज तक एक भी बूंद पाड़ी की नहीं आई तब तो तो यंधरे साल स्यादा होगा थें में तिरक वी तरिक्ष नपश्ब करें लेकिन मैं सेक्टर 48 में रहत हूं उसमें पानी नहीं आप लेकिन राष्टरवाद के नाम पर देस की स्रुक्सा के नाम पर और विद्धेसो में देस की काबलियत को और इसके मान को बढ़ान मोदी ने देश की साख कायम करी है और एक जो अच्छा काम करा है उसने पाकिस्तान में के मुझ पे मारा मदमु का एर स्टाइक करके कि तुम अगर ऐसा कर सकते हो अब अमला तो हमात अकवादियों को मार भी देंगे तुमारे घर के अंदर गुश के मार देंगे इसका बहुत अब तक लोग वहां देखने जाते हैं कोई पैसा नहीं आया सरसे बढ़ी बात जो हमारे नोजवान लड़के हैं हमारे बच्चे हैं जो मानलो हम तो गरीब यहां नहीं आए पर यहां शांसद को कोई नहीं जानता वोट सारे चोकिदार को मिलेंगे वीजेपी को वोट करेंगी जनता ठीक है तो बीजेपी को वोट करेंगे क्योंकि राश्ठित का मुद्दा है और इस तरीके से सजीकल स्ट्राइक होई ती और पाकिस्तान को करारा जवाब दिया है ऐसे में जंता का कहना है कि एक बार फिर केंदर में मोधी सरकारा है परत्याशी चाहे कोई भी हो लेकिन वोड जो है वो मोधी सरकार को जाएगा देशबद में चुनावी माहौल है और ऐसे में हम इस समय पहुचे हैं फईदाबाद के स्कूल में जो जानेंगे यहां से फईदाबाद के लोगों की कहा रहा है क्या कॉंग्रेस की जो विकास का देते उससे सहमत नौके उन्होंने किस तरीकी की रणनीती है लोगों के जो विकास का दे है उनसे कितना सहमत है इस से में चुनावी चौपार लगी वी है और सब लोग यहां अगर अपना निश्वार्थ काम को भूल जाएं, कोई बंदा गया कि मेरा ये काम करा दो, उस चीज को अगर भूल जाएं, तो उन्होंने ओवराल ठीक विकास कारे कही हैं, और उनके इस कारेकाल में क्राइम रेट बहुत नीचे आया है, पहले क्राइम था, उतना क्राइम अ यहां से सांसद रहे हैं पिछले पांच सार से, सहमत हैं आप उनके विकास कारे उसे? नहीं, इतने काम नहीं हुए जितनी लोगों की अपक्षा थी, और इस समय उन्होंने जो काम कराई हैं, अपने सरफ पैसे बनाने के काम किये हैं, ना कि लोगों की विकास के, क्या ऐसे विकास कारे होने चाहे थे, जो नहीं हो पाएं? जैसे हमारी हैं कलोणी में पानी की बड़ी दिक्त है, जो बूस्टर से पानी देना चाहिए, वह नहीं दिया गया, छोट-छोटे टूपे लगाते हैं, जो दो महीं नीच्चे मैने बंद हो जाते हैं, तो लोगों को जैसे घृश 받 ष टेला नालियां खराब हैं कैसा नहीं तो इसलिए इतने अच्छे काम नहीं किया जो का हमें लोग कर लोग कर दचा हैं मौस्ताइब आड़ का्रिया है कि अब हमारा खाली देश के ऊपर बात है हमें देश के इस मोधी चाहिए बैस खाली मोधी Porque सँघार used को मतल्ब नहीं आप कितना सहराते हैं याता काम से संद कामध से जैसा ह। ठीक है पर मोधी ही लाना और मोधी कोई भोड़ देनी है खाली है और बागी कुछ नहीं है, किरसनपाल से ऐसा हमें कई मतलब नहीं, उसने काम कराया नहीं कराया, हमें मोधी से ही वह है, मोधी ही परदान-मंत्री आना चाहि tanto है, तब सहमेश को करें से काम से बिल्कुल आप आप लालित नागर यहां से कॉंग्रेस के परत्याशी है आपको लगता है कि लालित नागर कियो कि शन्पाल गुजर आपस में टककर है हाँ है तो सही लेकिन किरिशनपाल ने भी ठीक काम किये ऐसी बात तो नहीं है लेकिन मोदी है तो देश प्रक्षित है कि मोदी आपने वाड के विकास के लिए लेकिन आज तक नहीं दिया और जो स्टीट लाइट वो जो गिन गिन के देवा है कि पचास ले जाओ जी पचास कहां लगाएगा वो तो यह बढ़िया काम नहीं कर रहे है जो इसमें और अपने बेटे को जो डिप्टी मेर बना गप इठा दिया सारी संस्था अपने कभजे में है जो कि और लोगों के साथ भी होना चाहिए आप कह रहे हैं कि जिस तरीके से इनका कहना है कि सांस्थ के काम से कुछ नहीं है आपका कहना सब्सक्राइब कि इसे कोई बाध दिये काम हुआ है लेकि पंदर साल से कॉग्रेस का एम पी रहा उसने आस तक कुछ भी ना आया ना देखा कुछ बहुत बढ़िया रहा है उससे तो बढ़िया यह पहले से तो कि किशनपाल गुजा झारी उनका कहना है ने कि मैट्रो का काम किया लेकिन ओ ईजो टरक्की हुई है मैट रोकी जातर बीजेपी के उसमें हुई है और यह जो फिदावासे गुड़गांगा के लिए पास्ट वा वह भी बीजेपी नं हो आब और जो भी हमारे हाईवे में पुले बने नॉन स्टॉप गाड़िया चल रही है वही बीजेपी के राज में हुई है कांग्रेस के कारेकाल में विकास कारे नहीं हो इते हैं विकास कारे रुग गये थे बिल्कुल एक केमपी रोड तो बिल्कुल ही रुग गया था जो बीजेपी ने आते एक साथ ही पांचे में नेम कप्लिट कर दिया था इस तरीके देखे और लोगों से जान लेते हैं कि यह सरकार में सर दस साल तक केमपी लटके रहे हो केमपी रोड नहीं बने हो मोदी ने 2016 में केजीपी को अधगाटन करे हो 2018 तयार करवाया कि रोड पूरो किलियर करवा दियो और केमपी भी उनने ही तयार करवाया आज पबलिक के लिए खोल दिया काम करें बिल्कुल डेफिनेटली करें सेंटर गोवर्मेंट ने बहुत विकास करें हो जी आज जीटी रोड पर देख लिए तमाम चोर आयन पर पुल बन गे भटापट गाड़ी जा रही है रा रही है सअब सफ़ाई रोड सेहर में बढ़िया हो रही है साब सफ़ाइ के लिए गाड़ी उनने चलवाई है वह गरीन करके कुछ इस तरह से गाड़ी हो कूड़ी फोडी कोड एको गिरीन वाली कूडाइ है यहां पर जो पिछले पास साल में यहां बड़ी-बड़ी बिल्डिंगे बन गई रोड चोड़ी हो गई आपको क्या लगता है कि वाके में हुआ इतना नहीं अब यह कह रहे हैं कि मोधी ने विकास किया क्या सतर साल में कोछ देश में नहीं हुआ कोई तरक्की नहीं आई कु जबास आप नहीं हैं कि लोग से अतक्ति लोग तो लाइन लोग तो लाइनों निक retro पैसे अंतिन इनके पास ब्लेक पहले जादा थी लोग आम जनता तो परेशान हुई ना नोट बंदी से वह तो देश के लिए जी तना तो जेलना पड़ता है चलो देश के लिए जलना था है अब यह बताई कि जिसी को कोई परेशानी नहीं है जी एस टी से तो बिजनीस करना और आसान हो गया है पहले हम यहां से गाजियाब हमारे यहां विकासकारियों की जड़ी लगा दिये इस सरकारे अबसे पहले में पलवल में कॉलीज बनायाret krisnपाल गुजर न到 बगहुला में कॉलीज बनाया है गुंप कॉलीज हुग zit क्रिशन पाल गूजर ने और संजय गांधी घंध है को बिजली को कोई पानी नहीं कोई वहा surge नहीं और अभी जो सीमत रिखाने अक्रिस पाल गूजर ने यहां पानी भी जोई ट्रमμέ से सरकार है और बहुत नुइल कना हुआ है यूवा भी हमारे साथ यहां पर बैटे हुए उनसे पूचेंगे कि पिछले यहां पर जब से बीजेपी की सरकार है उनको किस तरीके का यहां पर रोजगार मिला है या शिक्षा का स्तर कितना अच्छा हुआ हैं सिक्षा के स्तर में कोई कमी नहीं करता है जो जितने प्रिविट स्कूल है वो बहुत है और जुक्री हमाल भी सुईधोंडेयर रहे हैं अगर आपना बिजनस भी कर रह तो लोग आप पहले से मच बेटर स्कोप मिला है उनको काम करने के लिए और सर्विस एंपलोई जो हैं बहुत सारी कंपनीज नहीं आई हैं बाहर से भी आउट ओफ इंडिया तो मंटली नेशनल कंपनी का स्कोप बढ़ा है रोजगार की वेस पर रोजगार को जाएगा